नमस्कार दोस्तों, Bajrang news point YouTube channel में आपका स्वागत है। मौसम विभाग की जानकारी सबसे पहले प्राप्त करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। बंगाल की खाड़ी से टकराया भीषण तूफान, अगले कुछ ही घंटे में देश के 15 से ज़्यादा राज्यों में तूफान एंट्री करने वाला है। मौसम विभाग ने चक्रवाती तूफान को लेकर हाई अलर्ट जारी किया है और सावधानी बरतने को कहा गया है। देश के कई राज्यों में यह तूफान काफ़ी तबाही मचा सकता है। इसको देखते हुए मौसम विभाग ने अलर्ट जारी कर दिया है और सावधान रहने को कहा है। देश के कौन कौन से राज्यों में इस तूफान का असर पड़ेगा, कहाँ कहाँ पर कैसा मौसम रहेगा, पूरी जानकारी, पूरी डिटेल आपको इस वीडियो में हम देंगे, तो लास्ट तक वीडियो को पूरा देखिएगा। अगले 24 घंटे के दौरान तमिलनाडु, केरल, दक्षिणी आंतरिक कर्नाटक और तटीय आंध्र प्रदेश में मध्यम से भारी बारिश की संभावना है। तेलंगाना, कोंकण, गोवा में हल्की से मध्यम बारिश के साथ कुछ स्थानों पर तेज बारिश रिकॉर्ड की जा सकती है। विदर्भ, मराठवाड़ा, मध्य महाराष्ट्र, दक्षिणी गुजरात और दक्षिण मध्य प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश की संभावना है। पूर्वोत्तर भारत, सिक्किम, ओडिशा, छत्तीसगढ़, दक्षिण पूर्वी राजस्थान, लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार द्वीप समूह में भी हल्की से मध्यम बारिश की संभावना मौसम विभाग ने जताई है। मौसम विभाग ने बताया कि बंगाल की खाड़ी में उठा तूफान इन राज्यों में दिखाएगा रौद्र रूप। बंगाल की खाड़ी में उठा तूफान धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है। मौसम विभाग ने कई राज्यों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। पहले से दक्षिण भारत के कई राज्यों में बारिश हो रही है। बंगाल की दक्षिण पश्चिमी खाड़ी में कम दबाव का क्षेत्र बना है, जो 17 अक्टूबर की सुबह पाडुचेरी और नेल्लोर के बीच तूफान के तट से टकराने की आशंका है और इससे दक्षिण तट और रायलसीमा के कई स्थानों पर भारी वर्षा होने की संभावना है। आंध्र प्रदेश आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के मौसम विभाग ने कहा कि तूफान के कल सुबह तक पांडुचेरी और नेल्लोर के बीच तट के पास टकराने की संभावना है। दक्षिण तट और रायलसीमा में कई स्थानों पर भारी से बेहद भारी बारिश होगी। तो यह तूफान कल दोस्तों तट से टकरा सकता है और इसकी जो रफ्तार है वो 60 से 80 किलोमीटर प्रति घंटा होगी। कई राज्यों में इस तूफान की वजह से भारी बारिश रिकॉर्ड की जा सकती है, जिसको देखते हुए मौसम विभाग ने चेतावनी जारी की है। आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, चेन्नई समेत कई हिस्सों में तेज बारिश की संभावना है। बंगाल की खाड़ी में चेन्नई से लगभग 490 किलोमीटर दूर जो तूफान है वो अभी विकसित हुआ है। इसकी वजह से तमिलनाडु में भारी बारिश का रेड अलर्ट जारी किया गया है। आठ उड़ानें और चार ट्रेनें यहाँ पर कैंसिल कर दी गई है। तूफान का असर यहाँ पर दिखाई देगा। दिल्ली एनसीआर में धुंध जो है वो छाना शुरू हो जाएगी। चार राज्यों में भारी बारिश और तूफान की चेतावनी है। साइक्लोनिक सर्कुलेशन बना हुआ है, जिसकी वजह से मौसम में ये परिवर्तन अभी दिखाई दे रहा है। मौसम विभाग ने बताया कि 17 अक्टूबर को तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल, गोवा में भारी बारिश होगी, जबकि 18 अक्टूबर को इन राज्यों में भारी बारिश के साथ तूफान आएगा।
19 से 21 अक्टूबर के बीच भारत के कई इलाकों में तेज आंधी के साथ बारिश का जो दौर है वो शुरू हो जाएगा। अब दोस्तों इस वीडियो में आगे बात करेंगे उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, बिहार, झारखंड, हिमाचल प्रदेश, असम, मेघालय समेत तमाम राज्यों में कैसा मौसम रहेगा। तमाम राज्यों के एक एक जिले की जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर विस्तार से प्रदान करेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिएगा। सबसे पहले यहाँ पे बात कर लेते हैं यूपी की। उत्तर प्रदेश में भी बदलने वाला है मौसम का मिजाज। यूपी के कई हिस्सों में चक्रवाती तूफान दिखाएगा असर। जी हाँ दोस्तों, उत्तर प्रदेश के कई जिलों में चक्रवाती तूफान की वजह से तेज आंधी और बारिश का जो दौर है वो शुरू हो सकता है। इसको देखते हुए भारतीय मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है और सावधान रहने को कहा है। उत्तर प्रदेश में 18 अक्टूबर तक चक्रवाती तूफान असर डाल सकता है। हापुड़, गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर, अलीगढ़, एटा, मैनपुरी, इटावा, कासगंज, औरैया, बरेली, पीलीभीत, शाहजहांपुर, बदायूं और आसपास के क्षेत्रों में भारी बारिश होने के आसार हैं। मौसम विभाग के मुताबिक आने वाले 48 घंटे के दौरान अयोध्या, अंबेडकर नगर, अमेठी, बाराबंकी, लखनऊ, उन्नाव, कानपुर नगर, कानपुर देहात, कन्नौज, फर्रुखाबाद, गाजीपुर, आजमगढ़, जौनपुर, संत रविदास नगर, वाराणसी, चंदौली, मिर्जापुर, सोनभद्र, प्रतापगढ़, फतेहपुर, प्रयागराज, कौशाम्बी, चित्रकूट में तेज आंधी के साथ बारिश रिकॉर्ड की जा सकती है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों मध्य प्रदेश में कहां कहां पर आंधी तूफान बारिश आएगी। मौसम विभाग ने मध्य प्रदेश में भी चक्रवाती तूफान का असर रहने की जो संभावना है वो जाहिर की है। मौसम विभाग ने बताया कि मध्य प्रदेश के तकरीबन 22 जिलों में तेज आंधी के साथ बारिश रिकॉर्ड की जा सकती है। मौसम वैज्ञानिक डॉक्टर अभिजीत चक्रवर्ती के अनुसार मध्य प्रदेश के झाबुआ, उज्जैन, रतलाम, इंदौर, मंदसौर, नीमच, आगरमालवा, श्योपुर, छिंदवाड़ा, नरसिंहपुर, सिवनी, बालाघाट, मंडला, डिंडोरी, उमरिया में येलो अलर्ट जारी किया गया है। इसके अलावा इंदौर, ग्वालियर, खरगोन, भिंड, नर्मदापुरम समेत 26 जिलों में गरज चमक के साथ तेज बारिश और तूफान का जो अलर्ट है वो यहाँ पर जारी किया गया है। अगर बात करें दोस्तों राजस्थान के मौसम की, तो अभी राजस्थान में जो बारिश की संभावना है वो बेहद कम नज़र आ रही है। राजस्थान के अंदर मौसम अभी साफ रहेगा और बारिश की जो आशंका है वो कम है। राजस्थान में सुहाने मौसम की शुरुआत राजस्थान के कई हिस्सों में सर्दी बढ़ना अब शुरू हो गई है और गर्मी से आम आदमी को जो राहत है वो भी मिलना शुरू हो गई है। अगर बात करें दोस्तों बिहार के मौसम की, तो बिहार के कई हिस्सों में अभी चक्रवाती तूफान असर डाल सकता है। मौसम विभाग ने बताया कि तमिलनाडु, कर्नाटक और बिहार में तेज़ आंधी के साथ जो बारिश है उसका सिलसिला जारी रहने की संभावना है। बिहार के कई जिलों में मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग की माने तो आने वाले 48 घंटे के दौरान बिहार के सीतामढ़ी, मुजफ्फरपुर, समस्तीपुर, वैशाली, पटना, अरवल, जहानाबाद, नालंदा, गया, नवादा, दरभंगा, मधुबनी समेत कई जिलों में बारिश की संभावना है। वहीं भागलपुर, मुंगेर, खगड़िया व कोसी, सीमांचल के कई जिलों में भी हल्की बारिश के आसार दिखाई दे रहे हैं। मुंगेर, बांका, जमुई, लखीसराय, नवादा में भारी बारिश की संभावना है। अन्य जिलों में भी आकाशीय बिजली गिरने को लेकर अलर्ट जारी किया गया है, तो ऐसे में सावधानी बरतने को भी मौसम विभाग ने कहा है। मौसम विभाग की माने तो देश के कई राज्यों में अभी मौसम में लगातार जो बड़ा बदलाव है वो नजर आ रहा है, जिसको देखते हुए चेतावनी भी जारी की गई है। मौसम विभाग ने बताया कि आने वाले दो दिनों तक कर्नाटक, तमिलनाडु में बारिश का कहर देखने को मिलेगा। बिहार के बारह जिलों में बारिश को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है। मौसम विभाग के अनुसार इस साल दक्षिण पश्चिम मानसून 30 मई को केरल पहुंचा और 2 जुलाई तक पूरे देश को कवर कर लिया था। 23 सितंबर को उत्तर पश्चिम भारत से इसकी वापसी शुरू हुई। आमतौर पर दक्षिण पश्चिम मानसून 1 जून तक केरल में आता है और 8 जुलाई तक देश को कवर करता है। उत्तर पश्चिम भारत से इसकी वापसी 17 सितंबर के आसपास शुरू होती है। अभी मानसून लगभग देश के सभी राज्यों से वापसी कर चुका है। इधर कर्नाटक में सुबह से ही बारिश का दौर शुरू है। राजधानी बेंगलुरु समेत कई शहरों में सड़कों पर पानी भर गया। बेंगलुरु में स्कूल कॉलेजों में छुट्टी घोषित की गई है। प्राइवेट कंपनियों ने कर्मचारियों को वर्क फ्रॉम होम करने के लिए कहा है। मौसम विभाग ने तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, पाडुचेरी, कर्नाटक, केरल के साथ साथ गोवा, बिहार में बारिश का अनुमान जताया है। देश के बाकी हिस्सों में भी तेज गर्मी का असर देखने को मिलेगा। मौसम विभाग ने बताया कि आने वाले 48 घंटे के दौरान तमिलनाडु, कर्नाटक, पाडुचेरी में भारी बारिश रिकॉर्ड की जा सकती है, जिसको देखते हुए हाई अलर्ट भी जारी किया गया है। मौसम विभाग ने तूफान की आहट को जो है यहाँ पर तेज आंधी के साथ बारिश की चेतावनी दी है। झारखंड, बिहार, ओडिशा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश समेत देश के कई राज्यों में चक्रवाती तूफान का जो असर है वो दिखाई देगा। तो दोस्तों, आप कौन से राज्य से अपने राज्य और अपने जिले का नाम लिख के कमेंट करें। वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। पूरी जानकारी आप तक हम सबसे पहले पहुंचाते रहेंगे।